हेलो गाइस, तो अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं गाइस? तो गाइस बहुत दिनों के बाद आज वीडियो बनाने का मन किया है, तो गाइस अभी आज आए वीडियो बनाने के लिए। तो गाइस अभी आए हम खेत पे, क्योंकि गांव के अंदर अभी जो शुरू हो रहा है वो बस धान की खेती है। तो गाइस थोड़ा सा उसको भी दिखाते हैं। और गाइस अब से है ना कंटिन्यू वीडियो रहेगा। तो गाइस आप लोगों का प्यार चाहिए और आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, जो कि अभी मिल नहीं रहा। तो गाइस प्लीज़ कर देना। तो गाइस आज बस पूरा ये पूरा घूमेंगे आज इधर पूरा। और गाइस देखो हमारे गांव में जो है ना पीछे के साइड नहर बन रहा है गाइस, अच्छा हुआ है। तो थोड़ा सा में क्या होगा कुछ नहीं होगा। देखो खेत के अंदर पानी भी नहीं लगा है गाइस। तो यही चेक करने के लिए ना आए थे घर से। और ये अभी देख लिए पीछे देख सकते हैं ये मेरा खेत है, तो इसमें अभी पानी नहीं लगा। और गाइस ये देखो सामने ये खेत में ना धान का पौधा जो था लगा दिया गया। और गाइस हम भी आए थे लगाने के लिए, तो हमारा तो हुआ नहीं क्योंकि पानी था नहीं, तो इसीलिए नहीं हो पाया। और गाइस अब निकल रहे अभी घर के लिए। और गाइस रास्ते का जो होगा ना कुछ प्यारा प्यारा व्यू वो आप लोगों को दिखाएंगे। अभी निकलते हैं, थोड़ा सा खतरनाक रास्ता देखो गाइस। तो गाइस बताना ये कौन सा जानवर है, जानवर बोले या जो कुछ भी बोले। ये देखो ये गाइस गांव का केकड़ा है। आप चाइना वालों को तो बड़ा बड़ा देखेंगे, यहाँ काफ़ी छोटा अच्छा काफ़ी डर रहा है। और ये अंदर की तरफ भाग गया है गाइस। ये देखो, ये देखो काफ़ी छोटा केकड़ा है। और गाइस ये रहा हमारा धान का बीज। इस पर का बीज है ना माशाल्लाह मस्त है। ये देखो हरा भरा धान का बीज है ये सब। ये गाइस बहरनी का बीज है, काफ़ी पतला और काफ़ी खुशबूदार इसका फसल होता है।
और ये रहा सरना, इसका भी काफ़ी अच्छा होता है।
ये अपन का औकात है। इंसान को अपना औकात कभी नहीं भूलना चाहिए। तुम्हारा ये कपड़ा है ना, ये सब साला नकली है। असली ये कपड़ा है क्योंकि इसमें अपन का गरीबी दिखाई देता है। ये अपन के जिस्म का चमड़ी है।
और ये पूरा खेत रोपा चुका है, देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ पे जो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है रोपने में। और गाइस ये तालाब अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, हो जाता लेकिन बरसात बीच में गिर गया ना, अभी फ़िलहाल बारिश हो रही है ना, इसीलिए इसका काम रोक दिया गया है। क्योंकि होगा बारिश होगा तो फिर इसमें जेसीबी नहीं आ पाएगा, ना ही इसमें ट्रैक्टर, इसका भी काम अभी रुका हुआ है। तो बस अब गाइस आगे निकलते हैं, आगे जाके बात करते हैं फिर। ये रहा तालाब का प्यारा सा व्यू। और देखो गाइस तालाब के अंदर कितना पानी है। इस तालाब का पानी आज तक सूखा ही नहीं। और इधर तो बहुत सारे तालाब है जो कि पिछली वीडियो में दिखाए होंगे, जो बहुत सारा तालाब नया नया बना है। इधर सारा तालाब है, ये पुराना है जो कि अभी तक इसका पानी नहीं सूखा है। और गाइस ये सामने देखो एक नया तालाब बन रहा है। और गाइस ये गांव का तालाब नया बन रहा है। देखो गाइस गांव का छोटा सा झरना, सब बताना कमेंट में ज़रूर बताना, और इससे क्या काम करते हैं वो भी बताना, दोनों में से एक बताना। ये घरेलू उपयोग में आता है, सभी को मालूम होगा। तो गाइस कहाँ पे यूज़ करते हैं। तो गाइस आप उधर से बाय बाय बोल के आते हुए, क्योंकि गाइस बहुत ही ज़्यादा दूर पड़ जाता है, इसीलिए उधर से ज़्यादा जल्दी जितना जल्दी हो सके निकलना पड़ता है। क्योंकि लमसम मानो ना तो कम से कम 2 किलोमीटर पड़ जाता है। तो गाइस यहाँ से हो चुका ख़तरनाक जगह आना स्टार्ट हो चुका है। पीछे कितना जंगल है और अभी तो आना बाकी है सबसे भयंकर जंगल, क्योंकि हम उधर से भी जा सकता था लेकिन उधर का प्लान कैंसिल किया और इधर से हमको निकलना है गाछी के तरफ।
क्योंकि अभी भी है ना गाछ में मैंगो लगाई हुआ है, तो इसलिए हमको उधर निकलना है, इसलिए हम ये रास्ता चूज किए हैं, क्योंकि ये रास्ता है ना शॉर्टकट है, एकदम सीधा सा शॉर्टकट है। और यहाँ से अब निकलते हैं। और गाइस ये देखो फिर से बारिश आने वाली है, देखो बादल काले काले बिखरना स्टार्ट हो चुके हैं, देखो गाइस। और ये रहा हमारे गांव का नहर, और अभी तो इतना हुआ नहर बना है। और गाइस ये देखो सामने कुछ, ये मेरे फ्रेंड का घर है गाइस, देखो कैमरा एंगल गाइस थोड़ा सा हिल जाता है।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
ये छोटा सा गांव का ये पुला है और इस पे बैठ के ना अभी हम देखो ये वीडियो शूट कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा शांत लग रहा है। और गाइस अभी ठंडा मौसम है, धूप का तो कोई इशू नहीं है, सनलाइट का कोई इशू नहीं है, काहे के लिए गर्मी भी नहीं है।